तो ये है नॉकआउट मुकाबला आपके लिए एंड कैसे कुछ रहेगी इस मैच के लिए चीज़ है, क्योंकि ये ग्रुप ना ऐसा है, पिछले ग्रुप में से तो डिसाइड हो गया कि कौन जा रहा है कौन नहीं, बट ये वाला ग्रुप ऐसा है भाई जिसमें कि काफ़ी ज़्यादा ना हलचल अभी के लिए मची हुई है और ये एक तरीके से नॉकआउट मुकाबला है दोनों टीम्स के लिए। फाइनली समझ लो आप कि अगर सुपर ट्वेल्व में जाना है तो ये मैच जीतना पड़ेगा, चाहे वो वेस्ट इंडीज़ हो चाहे फिर वो आयरलैंड हो, क्योंकि इस ग्रुप में ऐसा है सब टीम्स ना एक एक मैच जीत कर बैठी है, नेट रन रेट पर कोई सवाल नहीं आ रहा है, जो जीता वो सुपर ट्वेल्व के अंदर। वैसे कुछ चीज़ें आज के लिए तो दोनों ही टीम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, बट कौन से प्लेयर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेंगे, क्योंकि अपने को तो ग्यारह की टीम बनानी है, तो वही ग्यारह खिलाड़ी कौन से होने वाले जो अच्छे हो सकते हैं, ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन कौन से बनेंगे, तो सब चीज़ें करेंगे डिस्कस, बस आखिर तक बने रहना है। और साथ ही साथ अपना जो स्पेशल गिव अवे एक रहता है, जैसे अभी लाइक शुरू किया है लीग वाला, कि एक लीग आपको ज्वाइन करनी है, उसमें जीतते हो तो गिव अवे के हकदार आप बनते हो। तो उस गिव अवे का जो कॉन्टेस्ट कोड है ना, लाइक ड्रीम इलेवन में जाकर आपको प्राइवेट लीग ज्वाइन करनी होती है, बट उस गिव अवे का जो कॉन्टेस्ट कोड है वो आपको मिलेगा आधा वीडियो के बीच में और आधा और वीडियो के बीच में, ठीक है। <laughs> कहीं ना कहीं दो बार मैंने आधा आधा जो है डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है वो, तो दोनों को मिलाकर तुम लिख लेना, बट उसके लिए तुम्हें वीडियो पूरा आखिर तक देखना पड़ेगा, क्योंकि आज ऐसा नहीं है कि आपको स्क्रीन पर पॉपअप होगा, आज ऐसा है कि मैं आपको कोड जो है बोल कर बताने वाला हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ ज़रूर ध्यान में रखना। बाकी अभी चलते हैं आगे इस मैच के ऊपर, बट उससे पहले अगर आपको आखिर में वीडियो पसंद आए तो यार लाइक ज़रूर करना, और लाइक टारगेट इस वीडियो का भी 2.5 के ही रख रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैच है, I hope like आप टारगेट जो है कंप्लीट करा दोगे। बाकी उसके अलावा कमेंट सेक्शन में फीडबैक सजेशन वो हमेशा आप बता सकते हो, एंड जो अच्छे कमेंट्स होते हैं उनका रिप्लाई भी मिलता है, तो कमेंट करके ज़रूर कोई भी क्वेरी है तो वो भी पूछ सकते हो, फीडबैक सजेशन है तो वो भी बता देना। अब मक्खी किधर से आ रही है तो इसको हटाते हैं अभी। आ, बाकी उसके अलावा अगर तुमने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना, ताकि आप जो कोई मैच की वीडियोज़ है ना आगे वो बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। साथ ही साथ अब आते हैं आगे, ठीक है, बट उससे पहले एक और चीज़ रह गई जो हम भूल गया, Telegram Channel तुम ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, सभी अपडेट्स, और अब तो वर्ल्ड कप शुरू ही होने वाला है तो और ज़्यादा बड़े गिव अवेज सब चीज़ें Telegram Channel पर आने वाली है, तो जल्दी से जाके ज्वाइन कर लो। मैच की बात करते हैं, सुबह का मैच रहेगा बेलराइव ओवल होबार्ट में जो मैच है वो खेला जाएगा। उसके अलावा आयरलैंड वर्सेस वेस्ट इंडीज़ ये तुमने देख ही लिया है। अब आते हैं इस ग्राउंड के स्टैट्स के ऊपर। देखो ये ग्राउंड जाना जाता है डिफेंड करने के लिए, टोटल सात में से पाँच मैच हुए हैं जो कि बैटिंग फर्स्ट टीम ने जीते, दो मैचेस ऐसे रहे जो बैटिंग सेकंड टीम ने जीते। एवरेज स्कोर भी काफ़ी ज़्यादा है, मतलब एक हाई स्कोरिंग ग्राउंड है ये, ठीक है। जो नाइनटीन ऑफ अक्टूबर को मैच हुए वो भी हाई स्कोरिंग हुए थे, उनके भी देखेंगे। बट आप यहाँ पर लाइक हाई स्कोरिंग का अंदाज़ा आप यहाँ से भी लगा सकते हो। हमेशा जो टोटल बनता है ना वो डेढ़ सौ से ऊपर ही बनता है, डेढ़ सौ से और एक सौ सत्तर के बीच में तीन बार बन चुका है सात में से, और एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में भी तीन बार बन चुका है, और एक सौ नब्बे से ऊपर एक बार गया है। उसके बाद में आ गया नेक्स्ट, तो जो रिसेंट मैचेस लाइक इस ग्राउंड पर वो जो रहने वाले हैं, ठीक है, उन रिसेंट मैचेस की जब हम बात करें तो नाइनटीन ऑफ अक्टूबर को दो मैच हुए थे। आपने सबसे पहले तो देखो ये बताता हूँ, सेवनटीन ऑफ अक्टूबर को जो मैचेस हुए थे उसमें आपने देखा कि भाई स्पिनर्स जो है उनको काफ़ी अच्छे विकेट्स मिल रहे हैं।
ठीक है। बट फिर जो नाइनटीन ऑफ अक्टूबर को जो मैचेस हुए उसमें आपने देखा कि भाई यहाँ पर ना कहीं ना कहीं दिक्कत आ रही है स्पिनर्स को। हालांकि इस मैच में जो विकेट्स थे वो मिले, पाँच विकेट्स मिले, बट ग्यारह विकेट पेसर्स के थे। एंड वहीं पर जब आप और उससे लाइक शाम वाला सॉरी सुबह वाला मैच जब देखोगे, जो कि ये मैच जो है वो सुबह ही होने वाला है, इसमें अगर आप देखोगे तो एक ही विकेट मिला था स्पिनर को। तो उतनी ज़्यादा हेल्प देखो, जैसा मैंने आपको बताया था कि इस ग्राउंड पर ना स्पिन तो नहीं है। अगर आपने लास्ट टाइम लाइक इस ग्राउंड पर जो मैच हुआ था उसके वीडियो देखा था तो उस टाइम में मैंने बोला था कि इस ग्राउंड पर ना स्पिन नहीं है, बट जो बाउंस है और बाउंड्रीज लंबी है, तो इस वजह से स्पिनर्स को विकेट मिल रहे हैं, अदरवाइज और कोई उस चीज़ का रीज़न नहीं है। आज के लिए एक्सपेक्ट कर सकते हो स्पिनर से विकेट, बट जो दोनों ही टीम्स है ना, एक टीम में तो ठीक है चलो स्पिनर है बहुत ज़्यादा नहीं है, बट दूसरी टीम में तो एक ही स्पिनर है, ठीक है। अब देखेंगे विकेट्स मिलेंगे नहीं, बाकी उतना ज़्यादा रिलाई मत करना आजकल स्पिन पर, मतलब उतना ज़्यादा भरोसा मत करना कि स्पिनर जो विकेट निकाल कर ही जाएंगे। बात करते हैं अभी अपनी प्लेइंग इलेवन की, तो प्लेइंग इलेवन में जॉनसन चार्ल्स है और इधर से काइल मेयर्स आपको देखने को मिलेंगे, और ब्रेंडन किंग को बाहर किया गया था, जो कि एक अच्छा डिसीजन भी रहा क्योंकि जॉनसन चार्ल्स ने आते ही जो रन्स बनाए, जिसकी वजह से वेस्ट इंडीज़ की टीम जीत भी पाई। तो जॉनसन चार्ल्स काइल मेयर्स करेंगे ओपन। उसके बाद में एविन लुइस है। देखो एविन लुइस आज के लिए एक बड़ा, एक मैं बोल सकता हूँ कि ट्रम्प है, ठीक है, काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है एविन लुइस का इधर से अगेंस्ट आयरलैंड। वो डिस्कस करेंगे कितने रन है, क्या एवरेज है, बट उससे पहले मैं आपको बता दूं कि एविन लुइस हो सकता है आज के लिए रिप्लेस भी हो जाए। दो मैचेस खेले हैं, दोनों में एविन लुइस परफॉर्म नहीं कर पाए। हो सकता है ब्रेंडन किंग अगर इंजर्ड वगैरह नहीं है, जो कि मेरे को ऐसी न्यूज़ है नहीं, तो अगर ब्रेंडन किंग अवेलेबल है तो भाई सीधा टीम में वो आने वाला है, हो सकता है, ठीक है, आज के लिए। बाकी Nicholas Pooran, Shamarh Brooks, Rovman Powell आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद में Jason Holder, Odean Smith, Akeal Alzarri और मैकोए। तो बॉलिंग से कोई चेंज होने की उम्मीद कम है, बट अगर करेंगे ये तो एक ओबेड मैकोय जो कि लेफ्ट आर्म पेसर है, इन्हीं को रिप्लेस करके शेल्डन कोटरेल को ला सकते हैं टीम में, क्योंकि ओबेड मैकोय की तरफ से भी जो दोनों मैचेस हुए उसमें अलग जो परफॉर्मेंस है वो एकदम नील बटे सन्नाटा रहा है। तो ऐसी कुछ चीज़ें। बाकी अब जैसा मैं बता रहा था कि इनकी टीम में देखो स्पिनर नहीं है, स्पिनर्स की अगर हम बात करते हैं तो आपको सिर्फ एक अकील हुसैन जो है वो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स देखने को मिलते हैं, अदरवाइज पूरी टीम में ना लाइक इधर से पेसर्स ही पेसर्स भरे, ठीक है, चाहे आप किसी को भी उठाकर देख लो तो पेसर्स है पूरी टीम में, तो विकेट स्पिनर से तो मिलने के चांस यहाँ पर कम ही रहेंगे, तो अपन वैसे ही पेसर्स ही लेकर चलेंगे। तो अकील हुसैन उतना इंपॉर्टेंट मैं मानता भी नहीं हूँ, जो दोनों मैचेस रहे हैं उसमें ठीक ठीक सा रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है। बैटिंग से भी इन्होंने कुछ रन बनाए तो वो फैंटेसी पॉइंट्स अगर आप देखोगे, कहीं बोलोगे ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट्स है इसके, तो कुछ फैंटेसी पॉइंट्स इसको बैटिंग से भी मिले हैं, जो कि आई थिंक पिछले मैच में इसने रन बनाए थे जहां तक मेरे को याद है। उसके अलावा आपके लिए पेसर्स कौन से इंपॉर्टेंट बनते हैं, डेफिनेटली अल्जारी जोसेफ, जो कि मैं हर दो मैचेस से आपको बोलता आ रहा हूँ, कैप्टन वाइस कैप्टन बना लो इसको, और दोनों मैचेस में अच्छा किया, इस मैच में पूरी उम्मीद रहेगी इनसे, तो as a captain vice captain definitely रहने वाले हैं। उसके अलावा जैसन होल्डर आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेंगे बॉलिंग सेक्शन से। देन ओडियन स्मिथ को आप लेकर चल सकते हो क्योंकि मैकोय उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं दिख रहे, बट इन केस अगर ऐसा होता है कि मैकोय की जगह पर कोटरेल खेलने आता है तो फिर मैं ओडियन स्मिथ को हटाकर कोटरेल को डेफिनेटली रखने वाला हूँ टीम में।
उसके अलावा बैटिंग सेक्शन से जॉनसन चार्ल्स, काइल मेयर्स आपके पास में एक अच्छे ऑप्शन है पिक करने के लिए। निकोलस पूरन को अगर करना चाहो तो कर लेना, अदरवाइज जॉनसन चार्ल्स आपके पास में है ही विकेट कीपर में। उसके अलावा रोमन पावेल ठीक ठाक सा रहा था लास्ट मैच, रखना हो तो रखना, अदरवाइज इग्नोर कर सकते हो। बाकी उसके अलावा आयरलैंड के प्लेयर भी तो लेने, ग्यारह के ग्यारह यहीं से थोड़ी रख लोगे। बाकी बात करते हैं अपनी जो आज के लिए आयरलैंड की प्लेइंग इलेवन रहती है, बट उससे पहले आपको मैं ज़रा आधा कोड बता दूँ कि आज के लिए जो आधा कोड है वो क्या रहने वाला है। तो चलो आधा कोड आपको बताता हूँ, one A B six A seven, ठीक है, ये तो हो गया आधा कोड। और उसके बाद में वीडियो में आगे बताऊंगा आधा, और बाकी किसी को नहीं समझ में आया तो चलो स्क्रीन पर फ्लैश आउट कर दूंगा मैं, तो देख लेना, ठीक है। बट गलती मत करना। आज के लिए पता है क्या हुआ था, आज के लिए नहीं कल के लिए जो मैचेस थे ना, कल I think second वाला जो मैच था नामीबिया वाला, उसमें लोगों ने क्या किया, वो कोड ही गलत भर रहे हैं <laughs> तो ऐसा मत करना, यहाँ पर आधा है, आगे आधा कोड आएगा, दोनों को मिलाकर आपको फिलअप करना है। तो आधा भी बता दिया, आधा आगे वीडियो में बताऊंगा, बहुत ज़्यादा वर्ड यूज़ कर दिया, इरिटेट हो जाओगे इससे। बाकी आगे आते हैं आयरलैंड के प्लेइंग इलेवन के ऊपर, तो आपको पॉल स्टर्लिंग और एंड्रू बलबर्नी जो है देखने को मिलेंगे आज के लिए, दोनों ही ओपनर्स। उसके बाद में लोरकन टकर है, Harry Tector, George Dockrell, Curtis Campher और डोकरेल लास्ट मैच के हीरो, एक बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त रन चेज इन दोनों की तरफ से देखने को मिला। बाकी उसके अलावा जो उनका टॉप ऑर्डर है ना, वो पूरा का पूरा आउट ऑफ फॉर्म है, जो पिछले मैच में भी आपको बताया था, रिस्क ले सकते हो, फेल ही हुआ ऑलमोस्ट। एंड उसके अलावा पॉल स्टर्लिंग कुछ ज़्यादा अच्छी खास फॉर्म में है नहीं, बलबर्नी तो वैसे ही आउट ऑफ फॉर्म चल रहा है पता नहीं कितने मैचेस से। उसके बाद में लोरकन टकर थोड़ा बहुत दिखा रन बनाते हुए, बट उसके बाद में वो भी आउट हो ही गया था। उसके अलावा ना ही हैरी टेक्टर ज़्यादा अच्छी फॉर्म में इधर दिखा है। But Curtis Campher, George Dockrell definitely आप लेकर चल सकते हो। जैसा मैंने बताया था डोकरेल बड़ा संभल कर खेलते हैं, रन्स वगैरह इसकी तरफ से आपको दस में से आठ मैच में ना भी बंदा पॉइंट्स देता हुआ दिख ही जाएगा बैटिंग से। मैं पहले बोल रहा था, पहले तो क्या मतलब ऐसा था कि बॉलर बना क्यों, बैट्समैन बनना चाहिए था। बाकी अभी थोड़ी सी समझ आ गई डोकरेल को, बैट्समैन है पूरा एक तरीके से, बॉलिंग अभी करता नहीं है। तो बाकी डोकरेल डेफिनेटली बैटिंग सेक्शन से आप ले सकते हो। Curtis Campher as a pacer and like as a batsman definitely आपके ऑलराउंडर सेक्शन लिस्ट में हो सकता है। गैरेट डिलानी के कुछ ज़्यादा अच्छे दिन अभी लग नहीं रहे मेरे को। और उसके बाद में सिमी सिंह है जो कि राइट आर्म ऑफ ब्रेक है, तो सामने लेफ्ट हैंडर बैट्समैन भी रहेंगे, निकोलस पूरन हो गया, एवन लुइस हो गया, तो आपके लिए काम में आ सकता है कहीं ना कहीं Simi Singh. But grand league या चार मेंबर या उससे बड़ी लीग्स अगर खेल रहे हो तो ही रखना, अदरवाइज छोटे लीग्स में तो मैं बोलूँगा रिस्क बनेगा। उसके अलावा अडायर एंड लिटिल आपके लिए दो मस्ट पिक पेसर्स जो आयरलैंड की टीम से यहाँ से हो सकते हैं, ठीक है। अब आ जाते हैं आगे निकल कर कि यहाँ से तो बता दिया, और बैट्समैन की जब बात करते हैं तो ये दोनों तो रखोगे ही, बाकी इधर से आप जो है विकेट कीपर सेक्शन में लोरकन टकर के साथ में जा सकते हो अगर कोई ऐसा कॉम्बिनेशन वाली दिक्कत नहीं होती है। अगर फिर भी होती है कि आप दो विकेट कीपर नहीं रख पा रहे हो तो उस केस में I think Harry Tector आपके लिए ठीक है। बाकी बलबर्नी पोल स्टर्लिंग पर ज़्यादा भरोसा आज के लिए है नहीं, और शुरुआत में विकेट जाने के यहाँ पर जो है चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहेंगे, तो दोनों ओपनर्स लेना तो मतलब कोई बनता ही नहीं है। एंड वैसे भी आउट ऑफ फॉर्म चल रहा है। बाकी बात करते हैं आज के लिए जो हमारे बेंच प्लेयर्स हो सकते हैं, तो आयरलैंड की तरफ से स्टीफन डोहेनी है, उसके बाद में फियोन हैंड है, ग्राहम ह्यूम है और इधर से कोनोर ओल्फर्ट है। तो ऐसा तो है नहीं कि भाई ये टूर्नामेंट से बाहर जा रहे हैं, तो मेरे को नहीं लगता कि किसी को भी ये यहाँ से जो है मौका देने वाले हैं।
बात की जाए वेस्ट इंडीज़ से, यानी कराया ब्रेंडन किंग, शेल्डन कोटरल और यहाँ से रेमन रीफर है इनके बेंच में, और इसके अलावा है नहीं। रिप्लेस कौन से हो सकते हैं वो मैंने आपको ऑलरेडी जो है प्लेइंग इलेवन के टाइम पर बताए थे कि ब्रेंडन किंग या शेल्डन कोटरल में से कोई आ सकता है आज के लिए टीम में। बात करते हैं अपने लाइक आज के लिए जो वेन्यू स्टैट्स रहेंगे। देखो बात करते हैं इस वेन्यू की, तो वेन्यू पर वेस्ट इंडीज़ ने खेले हैं तीन मैचेस, जिसमें से वो दो हारे हैं, एक ही जीते हैं जो कि पिछला मैच वो जीते थे। उसके अलावा बात करूँ इधर से लाइक जो हमारी आयरलैंड की टीम है उन्होंने दो मैचेस खेले, एक जीते एक हारे हैं, जो कि उनका भी लाइक वर्ल्ड कप में वही चल रहा है अभी तक ट्रैक रिकॉर्ड। बात करते हैं इनके जो दोनों रिसेंट मैचेस रहे हैं किस प्लेयर ने परफॉर्म किया। अगर आप देखोगे सेवनटीन ऑफ अक्टूबर को जो मैच हुआ था 160 बनाए थे, जिसमें वेस्ट इंडीज़ लाइक डिफेंड हो गया था वो टोटल, और 118 वेस्ट इंडीज़ जो बना पाई थी। तो काइल मेयर्स ने उस मैच में 20 बनाए, अच्छी शुरुआत की थी बट उसके बाद में आउट हो गए। उसके अलावा ब्रेंडन किंग के 17 रन थे, जेसन होल्डर जो उन्होंने 38 बनाए थे एंड दो विकेट भी उनके नाम आए। ओडियन स्मिथ का एक विकेट था, अल्जारी जोसेफ ने दो विकेट निकाले। उसके बाद में जो नाइनटीन ऑफ अक्टूबर को मैच हुआ उसमें भी कुछ ऐसी चीज़ थी, वापस से जोसेफ एंड जेसन होल्डर की जो बॉलिंग है वो काम किया एंड उसके अलावा एक एक विकेट अकील हुसैन, मैकोय और ओडियन स्मिथ को मिल गया था। बैटिंग से बात करोगे तो Johnson Charles 45 in 36 balls and Rovman Powell 28, Akeal Hosein 23। बीच के सब गायब है क्योंकि परफॉर्म कर ही नहीं पाए थे, जल्दी जल्दी आउट हो गए थे। बट एक चीज़ कॉमन है, यहाँ पर वेस्ट इंडीज़ ने पहले बैटिंग की 153 बनाए, डिफेंड कर लिया। यहाँ स्कॉटलैंड ने 160 बनाए थे, वेस्ट इंडीज़ ने 118 बनाए, लाइक चेज नहीं कर पाए। तो दोनों चीज़ें कॉमन है, तो जो भी टीम बैटिंग फर्स्ट करे उसका थोड़ा सा पलड़ा जो वो थोड़ा भारी मान सकते हो। वैसे ओवरऑल अगर देखा जाए विन परसेंटेज तो वो फिर एक वेस्ट इंडीज़ की तरफ ना थोड़ा ज़्यादा रहेगा आज के लिए, क्योंकि आयरलैंड के जो बैट्समैन है वो थोड़ा आउट ऑफ फॉर्म दिख रहे हैं। उनके बॉलर्स डेफिनेटली ज़बरदस्त फॉर्म में, मतलब वो सामने वाली टीम को ऐसा है कि जल्दी ऑल आउट कर सकते हैं, बट आयरलैंड के बैट्समैन रन नहीं बना पाएंगे। बस बात कुछ ऐसी है। बात करें आयरलैंड की तरफ से तो सेवनटीन ऑफ अक्टूबर को जो मैच हुआ उसमें जिम्बाब्वे ने 174 बनाए थे, जिसमें कि आयरलैंड ने उसके जवाब में 143 ही बना पाए, वो मैच को हार गए थे। रन्स की बात करें तो कैम्फर के 27 थे, डोकरेल के 24, दोनों ही प्लेयर्स थे जिन्होंने रन बनाए। बाकी उसके अलावा गैरेट डलानी के नाम भी 24 रन आए थे। विकेट्स की बात करूँ, लिटिल, अडायर, सिमी सिंह, ठीक है, ये तीन हो गए क्लियर। उसके बाद में यहाँ पर भी अगर आप विकेट देखोगे तो यहाँ पर कैम्फर बढ़िया ज़बरदस्त बॉलिंग करके गए थे। एक एक विकेट जो था वो अडायर और यहाँ से लिटिल का देखने को मिला। बट रन्स जो थे वो आपको वही एक <laughs> लाइक मैं बोलूँगा कि वापस से वही थे, जिसमें कैम्फर ने 72 बनाए, डोकरेल ने बनाए twenty thirty nine run in twenty seven ball और लोरकन टकर के बीस रन आए थे। इस मैच में डलानी परफॉर्म नहीं किए। बाकी जो स्टर्लिंग थे, जो बलबर्नी थे, हैरी टैक्टर थे, उनका खाता खराब ही रहा था। तो दोनों मैचेस अगर आपने देखे तो कैम्फर एकदम बढ़िया, डोकरेल बढ़िया प्लेयर निकल कर आ जाते हैं। बात करते हैं अभी अपने हेड टू हेड की कि हेड टू हेड में कौन से लाइक क्या है। तो सात मैचेस हो चुके हैं दोनों टीम्स के बीच में, तीन जीते वेस्ट इंडीज़ ने, दो जीते आयरलैंड ने, और दो मैचेस ऐसे रहे हैं जो कि बारिश से धुल गए, रिजल्ट वगैरह उनका आया नहीं है। तो अभी तक के लिए एकदम ऐसा इक्वल इक्वल सा सिनेरियो आप मान सकते हो दोनों ही टीम्स के बीच में। और रिसेंटली में इनके नाम एक सीरीज़ और हुई थी दोनों ही लाइक टीम्स के बीच में ना, जो कि हुई थी 2020 में।
ठीक है। और यहाँ पर बीस जन पंद्रह जनवरी के मैच की बात कर लेते हैं पहले। पंद्रह जनवरी को जो मैच हुआ था उसमें आयरलैंड ने 208 बनाए, वेस्ट इंडीज़ बना पाई सिर्फ 204, वो इस मैच को हार गए थे। रन्स की बात करें तो स्टर्लिंग ने 95 बनाए थे, डलानी ने 19 रन बनाए थे, उसके अलावा किसी के रन्स थे नहीं। लिटिल के तीन विकेट थे, एक विकेट डोकरल और एक विकेट सिमी सिंह का था। और यहाँ से अगर वेस्ट इंडीज़ की तरफ से बात करूँ, एविन लुइस 53, क्यों मैं बोल रहा था कि एविन लुइस आज के लिए इंपॉर्टेंट है, यहाँ देखोगे आप 53 है, उसके बाद निकोलस पूरन के 26 और शेल्डन कोटरल के दो विकेट्स है। अब यहाँ पर आप देखोगे 20 जनवरी को मैच हुआ था, इन दोनों मैचेस के बीच में भी एक मैच था जो कि बारिश से धुल गया था, तो उसके मैच का लिखा नहीं है मैंने कुछ। आयरलैंड ने 138 बनाए जिसको वेस्ट इंडीज़ ने चेज कर दिया सिर्फ 11 ओवर्स में, किसकी बदौलत, क्योंकि लुइस ने बना दिए थे उस मैच में 46 इन 25 बॉल्स। और जो परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आया था उसमें बलबर्नी के 28 रन थे और एक विकेट जो पिक किया था वो सिमी सिंह का था। तो एविन लुइस इस वजह से आपके लिए, और इससे भी पहले जो एविन लुइस ने जो रन्स वगैरह बना रखे हैं ना वो काफ़ी सही बनाए हैं, ठीक है। तो बाकी ओवरऑल रिकॉर्ड्स भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि आजकल जो हेड टू हेड लीडर्स हैं, तो हेड टू हेड लीडर्स में जब हम जाते हैं तो उसमें आपको पोल स्टर्लिंग वैसे तो सबसे ऊपर दिखते हैं, बट उतना कुछ खास है नहीं, सिर्फ बीस का ही एवरेज है। बात करूँ एविन लुइस की, तीन मैच में 101 बनाए, जिसमें एक मैच में 53, एक मैच में 46 और एक मैच में ऐसा था कि बैटिंग आ रही थी बट बारिश आ गई, ठीक है, कुछ ही बॉल खेली और उसके बाद में लाइक पूरी बैटिंग इनकी आई नहीं, तो जो एवरेज है वो 50.50 का इनका रहा। उसके बाद में एंड्रू बलबर्नी है तीन मैच में 71 एंड then डलानी है तीन मैच में 69 रन के साथ में। तो ये कुछ कहानी है अभी के लिए। बात करते हैं अब अपने जो हेड टू हेड लीडर्स है बॉलिंग सेक्शन से, बट उससे पहले आपके लिए आधा कोड जो है गिव अवे का वो और मैं बता देता हूँ ना क्या है क्या नहीं है। तो पह, आ, पहले जो बताया था one A B six A seven, उसके बाद का आप अब नोट करो M K T B S D F, और उसके बाद में ऐसा वाला जो साइन आता है ना, ये वाला ही, लाइक ये जो बीच में मैंने लगाया हुआ है, ऐसा वाला जो कॉलम आता है वो लगाना है, ठीक है। बाकी अभी पूरा कोड आपके लाइक यहाँ पर कहीं तो फ्लैश हो जाएगा, देख लेना, बस गलत टाइप मत करना और फटाफट से उस लीग को ज्वाइन कर लेना। अगर जीत गए तो गिव अवे प्राइस आपका, बाकी सपोर्ट दिखाओगे तो पूरे वर्ल्ड कप में ऐसा ही करेंगे ताकि सबको जीतने का मौका मिले, ठीक है। किस्मत से नहीं, थोड़ा प्रेडिक्शन के साथ में, थोड़ा किस्मत के साथ में दोनों गिव अवे रखते हैं, क्योंकि जो हमारा दूसरा गिव अवे रहता है जो अभी आगे मैं वीडियो में पूछूंगा वो थोड़ा किस्मत पर बेस्ड हो जाता है, नहीं कि आप प्रेडिक्शन करते हो, बट यहाँ पर आप अपनी जो टीम्स वगैरह वो लगाकर थोड़ा विन कर सकते हो। तो सबको मौका मिलेगा जीतने का, फ्री का पैसा लूटने का। बाकी अभी आते हैं अपने लाइक आज के लिए जो हमारे हेड टू हेड लीडर्स रहेंगे बॉलिंग में। तो डोकरल की बात करूँ, चार इनिंग में पाँच विकेट्स के साथ में डोकरल, ठीक है, बाकी बॉलिंग करने नहीं वाला है तो उतना इंपॉर्टेंट मानना मन इसको। उसके बाद में शेल्डन कोटरल, ठीक है, तीन मैचेस में चार विकेट्स के साथ में। देन इधर से जोशुआ लिटिल है, दो मैच में तीन विकेट्स के साथ में। एंड देन यहाँ से सिमी सिंह है, तीन मैच में दो विकेट्स। और सिमी सिंह का जो एवरेज और स्ट्राइक रेट रहा है वो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि एक मैच में इनको बड़ी मार पड़ी थी, तीन ओवर में करीबन चालीस रन उन्होंने खा लिए थे। तो वैसी है कुछ चीज़ें, तो बॉलिंग सेक्शन से कुछ ज़्यादा निकला नहीं है, बट हाँ बैटिंग सेक्शन से आपके लिए एविन लुइस एक डेफिनेटली अच्छे पिक जो इधर से निकल कर आ जाते हैं।
अब आते हैं आज के कैप्टन वाइस कैप्टन कौन से रह सकते हैं, ठीक है। तो कैप्टन वाइस कैप्टन की जब हम बात करें इधर से कौन से है आपके लिए सेफ, तो डेफिनेटली आज के लिए ना बॉलर्स पैराडाइज कहीं ना कहीं हो सकता है, क्योंकि सभी जो बॉलर्स है दोनों ही टीम से उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, एक्सेप्ट कुछ एक दो बॉलर जिनको मार पड़ी है या विकेट उनको नहीं मिला है। बट अगर बात की जाए तो यहाँ से देखो जोशुआ लिटिल और जो आयरलैंड की तरफ से एक और बॉलर है मार्क अडायर, दोनों में से किसी को भी आप अगर चाहो तो as a captain vice captain के लिए जा सकते हो, क्योंकि वेस्ट इंडीज़ साइड ने भी ऐसे कोई झंडे नहीं गाड़े कि वो आउट नहीं होंगे। तो अंडर एस्टिमेट मत करना आयरलैंड को, मैं ये बोल रहा हूँ आपको, कहीं ऐसा करो कि अंडर एस्टिमेट करके बैठ जाओ और फिर आयरलैंड ही लाइक झंडे गाड़ दे इधर, तुम्हारी टीम में ऐसा प्लेयर ही ना हो। तो Joshua Little, Mark Adair try कर सकते हो, चाहे तो ग्रैंड लीग में कर लेना, अदरवाइज स्मॉल लीग में भी काफ़ी सही है ट्राई करने के लिए। उसके अलावा थोड़ा सा रिस्क लेना हो तो एविन लुइस है ही आपके पास में, बट अगर एविन लुइस पर रिस्क ले ही रहे हो तो मैं बोलूँगा मिनी ग्रैंड लीग में लो, या फिर आप चार मेंबर वाली टीम में लो, या उससे बड़ी लीग्स में दो तीन मेंबर वाली जो लीग्स होती है ना, उनके लिए जब आप टीम बना रहे हो तो उसमें लुइस के ऊपर as a captain vice captain करने का रिस्क मत लेना। टीम में ले सकते हो बट कैप्टन वाइस कैप्टन मत करना, ठीक है, क्योंकि कैप्टन वाइस कैप्टन भी आपके लीग के ऊपर डिपेंड करते हैं कि भाई कौन से किस लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करना है। बाकी जैसन होल्डर और अलजारी जोसेफ आपके लिए सबसे सेफ जो कैप्टन वाइस कैप्टन है वो आज के लिए बन ही जाते हैं। देन आते हैं आज की टीम के ऊपर, बट उससे पहले आपके लिए जो लाइक एक प्रेडिक्शन वाला जो गिव अवे होता है ना वो भी तो बता दें, क्योंकि गिव अवे तो दोनों हैं, तो प्रेडिक्शन वाला गिव अवे भी करते हैं, थोड़ा सा लाइक उसमें भी आप हाथ आजमा सकते हो। कमेंट सेक्शन में मेरे को जवाब देके। तो आपके लिए क्वेश्चन ये रहने वाला है कि आज के लिए जो वेस्ट इंडीज़ का टोटल रहेगा इनिंग टोटल, चाहे वो बैटिंग फर्स्ट करे चाहे सेकंड करे, आपको सिर्फ ये बताना है कि जो वेस्ट इंडीज़ का इनिंग टोटल रहेगा वो कितना रहने वाला है। तो फटाफट से मेरे को कमेंट सेक्शन में बता देना, मल्टीपल कमेंट्स मत करना, काफ़ी सारे लोग हैं मल्टीपल कमेंट्स करते हैं, उसके बाद मैं आईडी का नेम चेंज कर देते हैं, पता चल जाता है यार मेरे को, ऐसे मत किया करो <laughs> ठीक है। तो जल्दी से जाओ कमेंट कर दो, मल्टीपल आईडी यूज मत करना, अदरवाइज डिस्क्वालीफाई हो जाओगे, उस चीज़ का फिर कोई फ़ायदा रहने वाला नहीं है। एंड साथ ही साथ आप एक दो काम और कर सकते हो, वो क्या है कि आप जो है इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो और अपने कमेंट को एडिट मत करना, ठीक है, ये चीज़ भी आप ज़रूर ध्यान में रखना। बाकी इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना, at the rate teams for in search करोगे ना तो इंस्टाग्राम पर आपको बड़ी आसानी से जो पेज है वो मिल जाएगा, तो जाके फटाफट से फॉलो कर लो उसको बिना देर किए, क्योंकि विनर्स वगैरह वहीं पर है और पहले के जो मैचेस है उसके भी अनाउंस किए हुए हैं, तो देख लेना। बात करते हैं आज के लिए जो टीम है, टीम की जब हम बात करें तो हमने जॉनसन चार्ल्स को रखा है एज अ विकेट कीपर। उसके बाद में हमारे पास में डोकरल है और ट्रैक्टर है, जैसा मैं बोला स्टर्लिंग और बलबर्नी के ऊपर उतना भरोसा मेरे को है नहीं। बाकी इधर से एज अ रिस्क टेकर मैंने थोड़ा लुइस के ऊपर मैं ज़्यादा गया हूँ, बाकी पावेल वगैरह को मिस किया है, पावेल हो गया, शमारा ब्रुक्स हो गया, इनको मैं लेकर नहीं चल रहा हूँ, अपन ले रहे रिस्क लुइस के ऊपर। ऑलराउंडर सेक्शन में होल्डर है, मेयर्स है एंड देन कैम्फर को पिक किया है, डलानी वगैरह ऐसे ही खाता खराब चल रहा है डलानी का तो, तो वो मिस करने का कोई दिक्कत है नहीं अगर कर भी दिया तो टीम से। उसके बाद बॉलिंग सेक्शन में अडायर और लिटिल दोनों आयरलैंड के मेन पेसर्स, और यहाँ से जोसेफ और स्मिथ को रखा है। बट जैसा मैंने आपको बताया कि अगर कोटरेल आ जाता है टीम में तो स्मिथ की जगह पर मैं फिर कोटरेल को ले सकता हूँ, ठीक है, तो ये चेंज मैं ज़रूर करके चल सकता हूँ। बाकी कैप्टन वाइस कैप्टन कैप्टन हमने किया है होल्डर को, वाइस कैप्टन किया है हमने जोसेफ को। वाइस कैप्टन चाहो तो आप लिटिल को भी ट्राई कर सकते हो। लिटिल का ऐसा नहीं है कि भाई आयरलैंड से आता है तो विकेट नहीं लेगा, काफ़ी एक्सपीरियंस बॉलर है, ऑलरेडी काफ़ी सारे बड़े प्लेयर्स के सामने खेल के भी विकेट निकाल चुका है। तो वेस्ट इंडीज़ को ऐसे ही लाइक तोप नहीं उखाड़ रखे वेस्ट इंडीज़ ने, तो डेफिनेटली अगर आप वाइस कैप्टन करना चाहो या एज अ कैप्टन करना चाहो लिटिल को तो आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हो। तो ये तो हो गया कुछ आज के लिए टीम। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और जो बेल नोटिफिकेशन है उसको प्रेस कर लेना ताकि आप जो कोई भी मैच की वीडियोज़ है वो आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाओ। एंड साथ ही साथ एक और काम जो अभी तक आप वापस से बोल रहे हो, जो मैंने शुरू में बताया था कि Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में काफ़ी सारी अपडेट्स है, काफ़ी सारे गिव अवेज है, वो आपके लिए वहीं पर आने वाले हैं। तो फटाफट से जाके ज्वाइन कर लो। बाकी ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।